एक गांव की बात है जहां एक sonu नाम का लड़का रहा करता था। sonu बहुत परेशान था क्योंकि रात में chudail आकर उसके जानवरों को ले जाया करती थी। रामू ने सोचा क्यों न इस chudail को इस गांव से दूर किया जाए ताकि मेरी मुर्गियां बच सके। फिर रामू जंगल के रास्ते से होकर एक tantrik के पास पहुंच जाता है। फिर tantrik को अपनी सारी परेशानी बताने लगता है। फिर tantrik के साथ वे अपने गांव की ओर चल देते हैं। जंगल से होते होते गांव पहुंच जाते हैं। फिर गांव में आते ही रात होने का इंतज़ार करते हैं। रात होते ही chudail आ जाती है। फिर tantrik अपने माया जाल से chudail को अपने वश में कर लेती है। इस प्रकार sonu ने अपनी मुर्गियों जानवरों को बचा लिया।